नमस्कार दोस्तों, मैं Suraj Kumar. अब दो दिन पहले मैंने adipurush पे expose वीडियो बनाया था, जिसके बाद काफ़ी कुछ मुझे फेस भी करना पड़ा, बट कोई बात नहीं, अब आदत हो गई है। मगर उस वीडियो पर एक Youtuber ने एक रिप्लाई वीडियो बनाया था एंड उस रिप्लाई वीडियो में उन्होंने कहा कि मैं ये वीडियो एक Youtuber पर बना रहा हूँ जिसका मैं नाम तो नहीं लूँगा। तो ठीक है pratik borade जी, मैं भी नाम नहीं लूंगा। एनीवेज, अब प्रतीक भाई के उस वीडियो के बाद मुझे काफ़ी मैसेजेस आए कि प्रतीक भाई को roast करो, रिप्लाई दो, ये करो। देखो भाई, मैं वो बाकी यूट्यूबरों की तरह कोई वो नहीं हूँ कि भाई मैं मौका ढूंढूँ और व्यूज़ कमाऊँ, roast करूँ, ये करूँ, वो करूँ एंड जनता के बीच एक एंटरटेनमेंट का पुतला बन जाऊँ। ये सब अपना फंडा नहीं है, क्योंकि अपन भी अपने फंडे से ही काम करते हैं। एंड आज जब मैं ये वीडियो बनाने का सोचा तो मुझे प्रतीक भाई को कोई भी एंगल से roast नहीं करना है, क्योंकि मैं उनकी इज्जत करता हूँ एंड उनके उस वीडियो पर आज मैं उनको करेक्ट करना चाहता हूं। अब प्रतीक भाई अपने उस रिप्लाई वीडियो में मेरा वो लाइन कहते हैं कि शाहरुख सलमान होते तो पत्थर मारते वगैरह वगैरह, एंड तुम सूरज भाई मेरे को ये बताओ कि पीके के टाइम कहां पत्थर मारे गए भाई, ये फिल्म के टाइम कहां पत्थर मारे गए, वो फिल्म के टाइम कहां पत्थर मारे गए। प्रतीक भाई, इसलिए मैं कहता हूं फिल्म हो या वीडियो, प्लीज़ पूरा देखा करो, वरना अब 10 साल की मेहनत ब्रह्मास्त्र को भी अब 0 स्टार दे सकते हो, तो मैं तो कुछ नहीं हूं, क्योंकि उसके आगे का आपने वीडियो देखा ही नहीं। अब वहां पर चिढ़ गए जहां पर मैंने सलमान शाहरुख का नाम लिया एंड उसके बाद आपने वीडियो देखा ही नहीं, एंड उतने से वीडियो को देखकर आपने मेरी भावनाओं को अलग वे में एक्सप्लेन किया आपने उस वीडियो में, जिसको मैंने कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। आप बोल रहे कि पीके के टाइम पे किसने पत्थर मारा भाई, मिशन कश्मीर के टाइम पे किसने पत्थर मारा भाई, इसके टाइम पे किधर पत्थर मारा भाई। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, यदि आप पीके के लिए आमिर खान को टारगेट कर सकते हो, ब्रह्मास्त्र के लिए रणबीर कपूर को टारगेट कर सकते हो, पठान के लिए shah rukh khan को टारगेट कर सकते हो, तो इसी फिल्म adipurush के लिए आपने prabhas को टारगेट क्यों नहीं किया? क्यों आप bollywood को टारगेट कर रहे हैं? अगर मैं डायरेक्टर हूं, मैं अगर गंदी स्क्रिप्ट लाता हूं तो एक्टर बोल सकता है ना भाई ये गंदी है। अगर मैं रिजेक्ट करने का हक रखता हूं तो भाई साहब तू मेरे से जो गलत काम करवा रहा है ना, तो मैं वो भी रोकने का हक रखता हूं कि भाई ये मत करवा, मत करवा, क्योंकि मेरे को देखने आएंगी पब्लिक, तेरे को नहीं, समझे? तो prabhas भी ना बोल सकते थे। एंड मैं अपने उस वीडियो से वही कहना चाह रहा था कि ये साउथ एक्टर है इसलिए ऐसा चल रहा है, वरना इसी एक्टर prabhas के जगह कोई bollywood एक्टर रहता तो प्रतीक भाई आप खुद 25 एक्स्ट्रा वीडियो बना दिए होते उस एक्टर पे। अब रही बात शाहरुख सलमान की, तो मैंने वो एग्जाम्पल इसलिए उठाया था क्योंकि रिसेंटली पठान मूवी में भगवा कलर का ड्रेस जो पहनती दीपिका पादुकोण, उसके लिए लिटरली लोगों ने पोस्टर रास्ते पर जलाए थे। एंड मेरा पत्थर फेंकने वाला मुहावरा और वो लाइन दोनों एक ही होता है। और वही पठान दीपिका पादुकोण की जो कंट्रोवर्सी थी, वही बातें मैंने वीडियो में आगे की थी, लेकिन वहां तक प्रतीक भाई पहुंच ही नहीं पाए। प्रतीक भाई वहीं चिढ़ गए जहां मैंने सलमान शाहरुख का नाम लिया, उसके बाद उन्होंने देखा ही नहीं वीडियो, बस उतना ही देख के इन भाई साहब ने मुझे किसी इकोसिस्टम का हिस्सा बना दिया एंड बोल दिया शायद ये ना समझे या तो इनको कहीं से कुछ मिल रहा है, ये है वो है, ये सारे चीजें जोड़ दिए। प्रतीक भाई, आप बहुत सारे फिल्मों का जिक्र भी किए कि किसने पत्थर मारे, ये वो ये वो, इतने लोगों को बदनाम किया। प्रतीक भाई, जो भावनाएं आपकी होती है ना, वही भावनाएं मेरी होती है, जो मैं उन सारे फिल्मों को लेके एक्सप्रेस किया हूं। यदि आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं, रिव्यूज देखे हैं, तो आपके मन में वो सवाल कभी नहीं आते थे, ना कभी जज करते थे आप। आप बोल रहे हो मेरे को, मैं Paatal Lok, Tandav and many more series के लिए सबसे पहला आवाज उठाया था। वहीं बात Karthikeya two, Kashmir files, Kerala story, Kantara, ऐसी ऐसी फिल्मों को मैं जी जान सपोर्ट भी किया था एंड मैंने एक्सप्रेस भी किया था कि भाई कोई तो है जो फिल्म बना रहा है। और प्रतीक भाई, यदि मैं किसी इकोसिस्टम का हिस्सा हुआ होता ना, तो आप मेरे पे पहले ही वीडियो बना लिए होते थे। जिस तरह आप प्रोपेगेंडा निकालते हो फिल्मों से, उस तरह मैं उन प्रोपेगेंडा के लिए आवाज भी उठाया हूं और इतने बोल्ड स्टेटमेंट दिया हूं जिनकी धमकियां आज तक मैं खाई रहा हूं। और रही बात adipurush movie की ना, तो प्रतीक भाई जितना हर्ट आप हुए ना, उतना ही हर्ट पूरा देश हुआ है। इनफैक्ट इस फिल्म के डायरेक्टर का यह कहना था कि भाई अगर prabhas इस फिल्म को एग्री नहीं किए होते तो मैं adipurush कभी बनाता ही नहीं। काश prabhas इस फिल्म को रिजेक्ट कर दिए होते तो आज adipurush बनते ही नहीं। बस प्रतीक भाई, मैं भी यही कह रहा था कि जिस तरह से आप adipurush को ब्लेम करते हुए bollywood को गाली दे रहे हो, मैं भी bollywood को गाली देते हुए prabhas को ब्लेम कर रहा था और वो कतई गलत नहीं है कि अगर prabhas रिजेक्ट कर दिए होते आज ये दिन देखना ही नहीं पड़ता था, क्योंकि prabhas अपने जगह पे बहुत बड़ा सुपरस्टार है, वो डिजर्व करता है बहुत अच्छी फिल्में। यदि इतनी बड़ी फिल्म का कचरा होता है तो हर कोई ब्लेम का हकदार बनता है। प्रतीक भाई ने मेरे पठान मूवी का भी जिक्र किया था, तो प्रतीक भाई पठान रिव्यू में आप जाकर देख लो, मैंने खुला बोला था कि वो फिल्म पाकिस्तानी प्रेमी है। एंड वैसे जितने भी फिल्म आते हैं ना, तो मैं डंके की चोट पे फुल ऑन फुल चैलेंज करते हुए मैं जवाब भी देता हूं, roast भी करता हूं और बजाता भी हूं, ये आपको भी अंदर से मालूम है। बट ठीक है, कोई बात नहीं है। मैं जब फिल्म देखने जाता हूं तो यार मैं फिल्म को सिनेमा की तरह देखता हूं, ना कि कोई एजेंडा की तरह देखता हूं। एंड कोई कोई फिल्म होती है जो फिल्म कम लगती है, प्रोपेगेंडा ज्यादा लगती है, एंड उसके लिए आप और हम सभी मिलकर शोर करते भी है कि भाई साहब ये गलत है। बट ठीक है, प्रतीक भाई ने मेरे उस वीडियो को आधा सुन के पूरा जज करने की कोशिश की एंड हो सकता है कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो, मैं भी वही बोलूंगा जो प्रतीक भाई ने बोला था। बट ठीक है, मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं है, मेरे से बड़े हैं, मैं उनकी रिस्पेक्ट भी करता हूं एंड मैं कोई इधर एंटरटेनमेंट का पुतला बनने या उनको बनाने नहीं आया हूं, क्योंकि मैं उनकी दिल से इज्जत करता हूं। यदि किसी को मेरी वीडियो से बुरा लगा हो या ठेस पहुंची हो, इवन प्रतीक भाई को भी, तो दिल से क्षमा चाहता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में, till then good bye, take care, God bless all, bye.